बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Navodaya Academy पर। हम हैं नवोदय कलम से क्रांति। आज के इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं निर्देशांक ज्यामिति के अंतर्गत प्रश्नावली 7.1 के Question number 7 को डिस्कस करेंगे। Question number 7 में हमें x अक्ष पर स्थित उस बिंदु को ज्ञात करना है जो दिए गए बिंदु टू कामा माइनस फाइव तथा माइनस टू कामा नाइन से समदूरस्थ हैं। सर्वप्रथम दिए गए बिंदुओं को हम एक रफ डायग्राम बना के कार्तिक तल में निरूपित करेंगे। तो यदि इसको कार्तिक तल में निरूपित करें तो हमें ज्ञात है कि माइनस टू कामा नाइन हमारा द्वितीय चतुर्थांश में आएगा और टू कामा माइनस फाइव चतुर्थ चतुर्थांश में आएगा। क्यों? क्योंकि हमें ज्ञात है कि प्रथम चतुर्थांश में स्थित बिंदु जो होता है प्लस कामा प्लस फॉर्म का होता है और तृतीय में माइनस कामा माइनस फॉर्म का होता है, द्वितीय में minus one comma plus form का होता है, चतुर्थ में प्लस कामा माइनस का फॉर्म का होता है। हमारा दिया गया बिंदु two comma minus five plus comma minus form का था, इसलिए इसको हम चतुर्थ निर्देशांक में लिए हैं, और माइनस टू कामा नाइन जो था माइनस कामा प्लस फॉर्म का था, इसलिए इसको हम द्वितीय चतुर्थांश में लिए हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दिया गया जो बिंदु है उसको जो हम यहाँ प्लॉट किए हैं वो अप टू स्केल नहीं है, यह एक रफ डायग्राम है। ठीक है, क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि ये दिए गए बिंदु x अक्ष से समदूरस्थ है, तो x अक्ष पर स्थित उन बिंदु को हमें ज्ञात करना है। तो समदूरस्थ का मतलब क्या होता है? समान दूरी पर स्थित होना। ठीक है, अर्थात यदि हम इस बिंदु को ए माने और इस बिंदु को बी माने और x अक्ष पर स्थित बिंदु को सी माने जो यहाँ पर है, तो जो AC की जो लंबाई होगी वह BC की लंबाई के बराबर होगी। तो सर्वप्रथम x अक्ष पर स्थित बिंदु के बारे में सोचते हैं। तो हम मान लेते हैं कि x अक्ष पर स्थित बिंदु x कामा जीरो रूप का है। हम यहाँ पे इसका y निर्देशांक शून्य क्यों लिए हैं? क्योंकि हमें ज्ञात है कि x अक्ष पर स्थित किसी भी बिंदु का y निर्देशांक हमेशा शून्य होता है, इसलिए इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखाखंड होगी जो x अक्ष से समदूरस्थ है, तो उस केस में भी x, x कामा जीरो फॉर्म का होगा, जहाँ पे y निर्देशांक शून्य होगा। ठीक है, अब देखिए हमें क्वेश्चन में समदूरस्थ वाला केस लगाना है, तो चूंकि दिया गया है कि समदूरस्थ है, इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो AC की लंबाई होगी वह BC की लंबाई के बराबर होगी। तो AC एक तरह की लंबाई है, BC एक तरह की लंबाई है, तो लंबाई एक तरह की दूरी होती है और दूरी को हम दूरी सूत्र की मदद से कैलकुलेट कर ले सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे हम दूरी सूत्र लगाकर AC और BC की लंबाई निकालेंगे और उन दोनों को आपस में इक्वेट करा देंगे। ठीक है, अब यदि यहाँ पे हम दूरी सूत्र को अप्लाई करें और इन बिंदुओं को इस तरीके से हम लिख दें तो क्या हो जाएगा, ये x माइनस, ये माइनस यहाँ पे माइनस ऑफ माइनस हो जाएगा, टू का whole square plus zero minus nine का होल स्क्वायर हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ क्या हो जाएगा, x माइनस टू का whole square plus zero minus minus five का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए माइनस माइनस प्लस होता है तो क्या हो जाएगा हमारा x प्लस टू का होल स्क्वायर, जीरो में से नाइन घटाएंगे तो माइनस नाइन ही आ जाएगा, तो ये माइनस नाइन का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक इसी तरीके से इस तरफ करेंगे तो क्या हो जाएगा, x माइनस टू का whole square plus zero minus minus plus हो जाएगा तो प्लस फाइव का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोनों तरफ हमारा वर्ग वर्ग के फॉर्म में यहाँ पे था वर्गमूल के रूप का, तो इस करड़ी को हटाने के लिए हम दोनों तरफ वर्ग कर देंगे, तो वर्ग कर देंगे तो ये करड़ी हट जाएगी और ये क्या हो जाएगा, x प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस नाइन का स्क्वायर कितना होता है इक्यासी, तो इसको इक्यासी लिख दिए और x माइनस टू का होल स्क्वायर इज उतार दिए, जीरो में पाँच जोड़ेंगे तो पाँच ही आएगा, पाँच का वर्ग पच्चीस होता है तो यहाँ पे पच्चीस लिख दिया। अब यहाँ पर ए प्लस बी के होल स्क्वायर से इसको ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर कितना होता है चार प्लस टू ए बी, तो दो दूनी चार, चार एक्स हो जाएगा प्लस इक्यासी बराबर, यहाँ लगाएंगे तो ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, फिर माइनस टू ए बी करेंगे तो दो दूनी चार, चार एक्स हो जाएगा प्लस पच्चीस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, ठीक है, ये चार से ये चार कैंसिल हो गया, क्यों, क्योंकि इन दोनों का चिन्ह क्या था, समान था, तो बचा क्या आपका चार एक्स प्लस इक्यासी बराबर माइनस चार एक्स प्लस पच्चीस बचा। ठीक है, अब देखिए अब यदि इसको मैं इस तरफ लूँ तो मेरा क्या हो जाएगा, ये इसको एक बार लिख देते हैं चार एक्स प्लस इक्यासी बराबर माइनस चार एक्स प्लस पच्चीस, तो ये माइनस चार एक्स इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका चार एक्स प्लस चार एक्स, और ये इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा पच्चीस माइनस इक्यासी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये एट एक्स बन जाएगा, पच्चीस माइनस इक्यासी की वैल्यू माइनस छप्पन हो जाएगी, और यहाँ गुणा में तो जाकर भाग देंगे तो आठ सत्ते छप्पन माइनस सेवन आ गया। तो इस तरीके से हम क्या पाएँ, एक्स अक्ष पर स्थित बिंदु माइनस सेवन कामा जीरो रूप का होगा। आशा करता हूँ आपको ये प्रश्न अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि ये प्रश्न आपको अच्छी तरीके से समझ में आया है तो कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन है। Thank you, thank you so much.